आपने जो है राजस्थान में एक रैली में एक कॉंग्रेस पर, कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो पर एक डारेक्ट अटाक किया, आपने ये तक कहा कि इनका एक स्कीम है जिससे कि ये वेल्ड डिस्ट्रिब्यूट करना चाहते हैं, ये पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमा पूंजी है, किसके पास कितना पैसा है, किसके पास कितना सोना है, सिल्वर है, चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुसपैठियों में बांट देना चाहते हैं, क्या ये थ्रेट इतना रियल है, क्या आपको ऐसा दिखता है?